कि नमस्कार कुदे इंडिया में स्वागेत आपका मैं हूं श्रमान आनन्द और राष्टी अलाएं दिल्ली एक बार फिर से अराजक्ता के चेपेट में आ गई है तथा कसेट किसान अनुट उतर हैं और उन्हें कई सारी माउं की लंबी फेरिस रखी है जैसे कि उन्हें में MSP की गारंटी दी जाए और लखीमपूर खेरी के में जो कांड हुआ था उसकी सजाद दी जाए किसानों पर जो मुकद में दर्जुए थे एक किसम है वो आपस लिये जाए यानि कि अराजक्ता की पूरे छूट मिले हुने और इस तरह बहुत सारे मामले हैं जिसको देख के लगता है कि इस बार का निसान गांगोलन पिछली बार की तरह जादा है और इसके पीछे किसानों की समस्यां कम है और इस मुद्धे पर जादा हमारा ग्यान वद्धन के लिए मौजूद है राकेश शुकला जी वरिश पद्रकार हैं और संपादक भी हैं तो हमक्षा पा लाकेश जी किसानों ने इस बार जो मांगे रखी हैं बड़ी असंभों सी मांगें हैं कि अरा जक्ता फैलाने वाले किसानों को बसे मुगद्व वापस लिये जाएं एक एमस्पी गारेंटी दी जाए तो और बहुत सारी लबी लिस्ट लबी फेरिस्ट है तो क्या लगता है यह किसान अंदूलन किसानों का है या किसान नेताओं का है प्रडिक्स खली जा रही है चुनाव सभी पहले अनसुमान जी हमें दोनों चीज़ों को अलग करके देखना चाहिए किसान आराजक नहीं होता है और जो आंदूलन करते हैं वो किसान नहीं होते हैं क्योंकि किसान तो खेती से ही फुर्सत नहीं पाता दोनों चीज़ों को हमें अलग करके देखना पड़ेगा दूसरा इसमें सबसे महत्तुपूर जो बिंदू है वो यह है कि सिर्फ इस पूरे भारत देश में जहां एक बड़ी आवादी है किसानों की वहां से पंजाब ही अंदुरन के वा वहां का किसान आंदूलन करने क्यों नहीं आता तीसे मुझा यह है कि यह किसान आंदूलन के लिए उपद्रव आगजनी और इस तरह का रास्ता क्यों अपनाते हैं सांतिपूर्ण परीकेसरी बातचीत होती है तो आप मैटके बात करिए बातचीत करने से समाधान निकलेग तो आप सहीन बाग जैसी क्या माग मनवाने के लिए बाड़बंदी करना ही उपद्धों का यह तमाम ऐसे भी से हैं जो यह इंगित करते हैं कि किसान की जगे पे आंदूलन करने वाला जो बर्ग है वो विशुत तोर पे राजनीतिक बर्ग है किसान आंदूलन करने नहीं तो जी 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 आपने बहुत आ बहुत मार्के की बात कई है कि किसान अराजक नहीं होता है और अराजक किसान नहीं हो सकते हैं हमारे साथ सरकार जी मौझ। पत्रकार हैं विश्लेशक हैं आगा बहुत हो स्वागत है तर पहले तो नमस्कार जी शुवाई साब ये चुनावी साल में ये किसानों ने फिर से बवाल शुरू कर दिया है ना ते चंद महीने बचे हैं चुनाओं में क्या लगते हैं आपको इसके पीछे कि अगर किसानी कर रहे हैं तो बात लगें क्योंकि वैसे कहना मुश्किल है किसान कहां से आ रहे हैं तो नहीं आ रहा है किसानों के कुछ दुख दर्द है उसको सरकार को देख लेना चाहिए क्योंकि एक चीज जो है देखिए कुछ चीजे जो है इसमें सरकारों से चली आ रही है मैंटीन 85 से 2005 तक का अगर देखें आप तो किसानों की जो आमदनी थी स्टैग्ननट थी बड़ी नहीं थी उसके बाद भी 2005 से 2016 तक जो है वह आमदनी उनकी कम रही है और उनकी यहीं डिमांड रही है कि MSP ठीक से हो पैसे मिले उस पर यह कहा गया कि नहीं अब किसान बाकी चीज़ों पर जो है जो पैसे प्रडूसरी करता है तो किसान भी कर सकता है उसके एक इशारा था कि कॉर्पोरेट जो है वा रहे हैं वो लेंगे और उससे तुस तरह से होगा तो उसका एक दूसरा नतीजा हुआ क्यों और यूरिपोर्ट है उसके इलावा भी और इंटरनीशनल जो इस बीपोर्ट सा रही है वो किसान भी बहुत इसन की स्टेस्स में से बहीं नहीं है यूरोप में भी है जहां-जहां कॉपर्रटाज़ाजिशन वहां भी है और हिंदुस्तान के किसान जो है सबसेए किशी बा एश्योरंस रहता है मिलता तो भी नहीं है दूसरी चीज दो खंवüş सर्वे अगर देखें तो उनकी आमदनी जो ती वो उतनी जादा नहीं थी किसान के साथ सबसे बड़ी चीज जो है किसान देखिए हिंदुस्तान में किसान चाहिए है कि एमस्पी पर कानून बनना चाहिए और मेंस्पी सिक्यूर होनी चाहिए और किसान चाहते हैं आमदनी बढ़े हैं किसान की आमदनी बढ़े उनके लिए क्योंकि अगर बायार भाव से उन्हें का मोले मिलता है जो कि पहले क्रिशी कानून में था सब्सक्राइब वापस लिया तो उसमें उन्हें दिक्कत थी अमदनी बढ़ानी यह कैसे संब्ढ़ हो है श्रीवा बताएं इस में खेती करने वालों का दो बर्ग है एक किसान एक खेतीहर मजदूर आज किसान का जो पड़ा है वो कम हो रहा है कितिहार मजदूर का आकड़ा बढ़ रहा है देश में जो छोटी कास्त काली करने वाले हैं यानि एकर धाई एकर तीन एकर में जो खेती करने वाले किसान है उनकी संक्या बहुत आयत है तो इस तरीके सिद्धी आप देंगे तो MSP का जो लाव है वह एक बड़े पॉकट वाल है छोटी खेती करने वाले किसान के पास MSP तक जाने का कोई जरिया ही नहीं है उसकी आमदनी यानि उसका उत्पादर कितना कम है को बजाज में खपत कर लेता है तो देश में यह बड़ा बर्ग छोटे किसानों का है तो उन छोटे किसानों को कैसे लाब दिया जाए यह मू सबस्क्राइब कर देए तो सबस्क्राइब करना पर बार को जाना पड़ेगा जिसका उत्पादर बहुत ज़्यादा हुता है उससे किसानों को नुक्सान को नुक्सान नहीं तो बागिए दियुत पादन बढ़ गया तो क्या किसान उस पे नुकसान नहीं उठाएगा इसलिए समर्थन मूल को बहतर करने, किसानों के आमदनी बढ़ाने के दूसरे माध्यम होने चाहिए, आपका जो खाद है, बीज है, उसके रियायत मिले, बहतर उत्तम किस्म के आपके बीज मिले, जैबिक खेती और आपके रसाइनिक खेती, दूनों के प्रेयोग को आपको ब मुझे ठीक नहीं लग रहा, अन्सुमाल जी, बिल्कु सही का आपने, बिल्कु सही का आपने, मैं भी इसी बात पर द्यान देलाएं जाता, यह सवाल शुए साप के लिए है, सरकार साप के लिए है, सर, अगर देखे, बुरे दुनिया में चाहल की किमते बढ़ रही है, औ अगर MSP फिक्स कर दी जाए, तो क्या किसानों को नुकसान नहीं होगा, आपको नहीं लगता ऐसा? देखिए नहीं, मैं आप तो बिहार का उदारन देता हूँ, बिहार में भी उस बत की जो सरकार थी, मैंन मोहन सिंह की सरकार और बिहार की सरकार दोनों मिलके, बिहार में APM जो था, यानि जाना आज मंडियां थी, उसको खतम कर दिया, और उसका नतीज़ा यह हुआ है, कि आज भी बिहार के किसानों को सही दाम नहीं बिलते हैं, होता क्या है, पंजाब के किसान जाते हैं, बिहार से यहों और अनाज खरिदते हैं, और पंजाब में ले जाकर उसको बेशते हैं, और फिर भी हो मुनाफे में रहते हैं, यानि कि दुकसान जो है, बिहार के किसान का हुआ फायदा पंजाब के जो भी जिसान हो ट्रेडर हो जो भी है उसको तो हमें यह चीज पर ने जो है हमने इस चीज की ठीक से study नहीं हम हर चीज जो है हरवड़ी में करते जा रहें पिसली सरकार जो थी यह कहा जाता था कि corporate सरकार थी और उन्होंने बहुत सारी गल्तियां की हम उस गल्तियों को दोराते जाते हैं और हम समझ गए हैं कि हम सही पे रहे हैं नहीं हम सही पे नहीं है किसानों को अगर आपको मदद करनी है तो आप APM को स्ट्रॉंग कीजिए और किसान जो जो भी वहाँ पहुंसता है उस को दे कि MSP में क्या होता है MSP का मतलब होता है कि क्लोड प्राइस और मिनिममम प्राइस होता है मैक्सिमम नहीं होता है मिनिममम सपोर्ट प्राइस जी ना तो वह तो कम से कम और वह उतना ही होता है जितना किसान की लागत होती है अभी जो मोजी सरकार ने किया है लेकिन आप कि अगर आप कि मीशके मिलब से मिल पाती है जो खरिदार है कि नहीं मुल्य नहीं मिलता है और इसको हमने एंशियोर करने के लिए पूरे सिस्टम में मैंने एक्टी फाइब से दोवजार पांस तक कहीं बताया और दोवजार सोला के बाद तो हमारे पास तमाम ऐसी अपर्ट्यूनिटीज थी जिसमें की थोड़ी सी स्टडी करके उनके जो किसान की की वी ना उसको भी आप जोड सकते हैं और उसके बावजूद किसानों के जो आविरेज किसान ही कुछ आप पूझ और जो आपके नहीं बहुदब किसान की नहीं जो है कि स्वामिनाथन कामईटी के रिपोर्ट ने दी थी आज भी नहीं है तो इन चीजों को स्टेडी करके कर लेना चाहिए और उसके वज़े से क्या होगा तो बेसिक मुद्दा ही नहीं होगा तो आंदेलन कौन करेगा मैं रखना चाहूंगा कि आज सबसे बड़ा जहांच का विश्यस्य यह सबसे जादा खरिदारी पंजाब से क्यों करती है क्या दूसरे राज्यों में उत्पादल नहीं होता वह उत्तर प्रदेश भिहार मद्द्प्रदेश से गेहु और चाबर चाबर से गेहु और चाबर क पूरा चैन पूरा नेटवर्क है उसी नेटवर्क के चलते एफ्सियाई भी उस नेटवर्क में है इस लिए सारी खरिदारी पंजाब से करती है जो अभी सिवाजी एक मारकेट नहीं है तो मारकेट त्यार करने के आओ शकता है बड़ा मारकेट अब बड़ा मारकेट के साथ-साथ FCI के लिए कोटा तैय करने की जिरूरत है और उस पे नगरानी करने की जिरूरत है कि आप राज्यों से जो खरेदारी करने हैं तो आप अपनी रिपोर्ट में यह नई लिखेंगे कि इस राज में उत्पादन कम है, इस राज में जदा है, सरकार बनानी चाहिए, जो इस बात को देखे 21 राज में उत्पादन कितना है, कमेटNew kon Barr how toen a State government से आखना है उसके क्या उत्पादन हुआ, his hei kiansa Aoit anaj राज्यों कियो छाण रहा है बिल्कुल और सारा अनाज आज तक आपने सुना गया कि पंजाब में कोई अनाज सड़ा है वाकी राज्यों में क्यों सड़ा जाता है अनाज प्रकुल और सड़ा जाता है जिन मुद्दों पे बहुत गयर भराई से जाज करने की जरूरत है यह चिंतन करने का मुद्द नहीं यह जाज का भी सह है और उस जाज की तह तक जवाब जाएंगे तो जिस किसान की इसूपर आज हम चर्चा कर रहे हैं वो किसान पहले आगे भी खुशाहाल ता आगे भी खुशाहाल हो पाएगा अन्सुवांज जी आपने बहुत एहम बात कहीं कि एफसी आई सारी खरदारी पंजाब से क्यों करता है यह कि बड़े-बड़े राज उत्तरपदेश मद्यपदेश जो कि MP गेहों के लिए कितना प्रसिद है MP का ग आप से हमने सिस्टम्स को ठीक से नहीं बनाएं और हमारे पास बहुत जो है इस वक्त जो है मोजी सरकार जिस तरह से काम कर रही हैं उनके पास बहुत अपर्चुनिटीज हैं पर मैं समझते हम एक चीज़चा दौहां भी हो जाता है कि जो रोग वेस्टेड इंट्रेस्ट क है वो भी सरकार तक सही जो सलाह है वह नहीं पहुंच जाती है तो यह सरकार अगर सीधी बारता होती है वो नहीं करने दे तो सरकार अगर सीधी बारता उन्से करे तो मैं समझता हूं बहुत से जो स्वाधान है वह आसानी से हो सकते हैं तो इन चीजों का भी हमें ध्यान रखना चाहिए कि आप वो रिप्रेजेंटेटीव फार्मर्स हैं या नहीं है तो आने देजिए बात करने देजीए ठीक है बात करने की ज़रूरत है और खास करके ऐसे खास मौकोब है जब कि चुनाओ सामने है वैसे मैं आपके दर्शकों को बता दूं कि इस बार किसान अंदोलन जो चल रहा है उसमें सभी किसान जंगठानों के भागिदारी नहीं है पिछली बार जो हम टिकैट फैमली को देखा था इसमें बहुत बजर के हिस्सा लेते हुए टिकैट और उनके भाई नरेश टिकैट दोनों इससे बहार है पर्शिव तरपत्र के संगठान इससे बाहर है और इस बार अलग संगठाउन है लीड ले रखिया वैसे राकेश जी एक समय हो चला है राकेश जी से संबक तूड़ गया था दुवारा जोड़ा है राकेश एक सवाल और आपसे बड़ा एहम बात है हम लोग सब खेती के बैग्राउंड से आते हैं और खेती के परिवारों से बिलॉंड करते हैं वहले हम आज कहां कहीं ही बैठे हों हम अच्छी तरह जाते हैं कि सिर्फ धान और गेहूं पर आधारित क्रिशी जो है किसान को मुनाफ़ा नहीं देती है बलकि मिश्रित खेती की त्वेश था जिसमें पश्रुपालन भी है इसमें होटी कल्चर है पेल लगाना है मदमुख्य पालन है इसमें क्यों और चनाती है क्या समस्या रही है इसमें अग्रेंशन बहुत शॉट जी हम एमपी एस चीज़ों पर देते हैं बाईस तरह कि आनाजों पर एमस्टी देत सब्सक्राइब बड़ी मात्रपुन बात जो आपने कही उसका कारण यह है कि हमारे किसानों का पूरा फोकस कर दिया गया मनी क्रॉप किसानों को बताया कि आप गेहूं का उत्पादन करेंगे तो उसमें सरकार भी खरीदी करेंगी बजार में रेट बहुत अच्छा आएगा आप धान का उत्पादन करेंगे तो चाबल का रेट आपको बहुत अच्छा मिलेगा यह जो मनी यानि मनी माइंडेट किसानों कर दिय आपको मैं बता दो पिछले कुछ साल पहले तक इस देश में सोयवीन की खेती के दिए बड़ा प्रोसाहित किया गया किसानों को उनको बहुत सस्ते दर पे बीज उत्पलवाद किराया गया. उनको कहा गया आप सोया बीन उत्पाजित करिए. पांस जार रुपए कुंटल तक सोया बीन खरीदा जाएगा. और वो किसान जो एक अच्छी फसल उत्पादन करता था गेंग और चाबल का, वो किसान सोया बीन पर फोकस कर गया, आपको पता है वो किसान कैसा नुकसान उठाया, वो किसान नुकसान उठाया, जब उसमें लालच में सोया बीन का उत्पादन किया, और सोया बीन का मिजाज यह होता है कि यदि आप उस पे एक बून, खलियार में एक बून भी पानी पढ़ गया, वो बीज फिर कोई नहीं खरीता, वो हो जाता है जीरो में, तो किसान कई सो कुंटल सोयाबीन बोने के बाद जीरो में पहुंच गया था, खाद लगाया, बीज लगाया, पानी लगाया मेहनत लगाया, और उसको रिजल्ड क्या मिला, सुन, उसी तरह से आपने गेहू चाबल पे फोकस किया, उसका कोई सोय भी इनका खरीद ही नहीं हुई, घर पे रखा रहा उसने, वो तो मवेसी भी नहीं खिला सकता, मवेसीयों को भी, फिर गेहू चाबल पे उसने फोकस कि जब गेहू चाबल पुस्टें फोकस किया, तो उसका क्रिसी कार का चक्र जो है बदलना सुरू हो गया, पहरी क्या होता था, बरसात के सीजन पे वो एक फसल लें लेता था, अब फिर सर्दी के सीजन पो दूसरी फसल लेता था, अब वो क्या कर दिया है, अब वो एक फसल चाबल का लेता है, दूसरा फसल गियों का लेता है, तीसरी तरह का उत्पादन करने वो जाई नहीं रहा, अब हम मोटे आनाज की तरह फोकस कर रहे हैं, लेकिन मोटे आनाज की तरह फोकस करने से फाइदा क्या होगा, फाइदा इसलिए नहीं हो रहा, कि जो किसान मोटा आना तो आपको एक बड़ा बाजार तयार करना पड़ेगा और एक ऐसा बाजार तयार करना पड़ेगा जिसके सामने ये बाजता होगी कि किसान से वो समान खरीदे या व्यापारी के उपर भी ये बाउंडेट होना पड़ेगा ये आपको ये खरीदना ही पड़ेगा तो यह जो फोकस्ट काम हो रहा है चाहे ब्यूरोकेट का हो चाहे सरकारी मसिंदी का हो या यह कौकस चलाने वाले किसान के रूप में तथाकसित किसान या व्यापारियों का बर्गो इस सब पे नकैल कसने की आशकता है इस समस्टिय का हैसु कही चाहेंगे करने कीज़र्डर की चाहेंगा की और बात करने करने हैं कोई और सब्सक्राइब vå pe幾 सब्सक्ता है अगा आप में बेरेख को इतना कहना चाहूंगा कि देखिए एक बहुत बड़ा मुद्दा है इस वक्त जो है सरकार को चाहिए पॉलिटिकल रिजन्स से भी और वैसे भी कि उनको बुलाके उनसे बातचीत करें और बिरोक्राइट जिस तरह से उनको गुम्राओं कर रहे हैं अब क्यों कर रहे हैं यह तो बिरोक्राइट बता जो है एक अच्छी तरह से बैठकर इस पर जो है सारे लोगों को लेके और पार्टी इस को लिए हैं पिस सवाल यह है कि बाद में कोई क्यों कहें कि हमसे बात नहीं किये हमें यह पता सकते थे अब सबको लेकर बात कीजिए एक इंटर पार्टी कमिटी बनाई हैं एक्सपर वर्ल्ड ओवर किसान परिशान सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं है और यह जो युक्रेन और रशा की लड़ाई चल रही है इस्रेल और गाजा पत्टी में पलेस्टाइन के साथ चल रही है इन सारी वजयों से वर्ल्ड का मार्केट जो है वह गड़ बढ़ा रहा है इसमें हमा मारे उपर्चुनिटिज भी है पर हमारे लिए फ्रॉब्लेश भी है है चाल किसानों को प्रैस के लिए बीढ़ा के लिए ऐच्छा रहे सरकार के भी रूट डिस्टर हुए हैं इस वज़से भी कई सारे उत्पाद पहुशनी पाने इंट्रेशनल मार्केट में लेकिन अभी हाला कि आप दोनों विद्वानों से बात करके बहुत मेरा ग्यान वर्धन हुआ हाला कि बाते बहुत सी हैं लेकिन समय की कमी है तो मैं उमीद करता हुए जितनी बाते आपने बताई हैं वो हमारे दर्श्कों को बिल्कुल उनका बढ़ा होगा और वो किसाना दोनों की वस्तिक्ता समझ गें होंगे और इसकी हल पे भी वह विचार करेंगे आप दोनों विद्वानों का बहुत बहुत धन्यवाद्वाद्व किस उनका प्याद्व थोनों था हैंना दिटीर मुए झाब घ पुज दोनों वाले किसक्वाद्वाद्वार इसक्ता यह भी वाले हैं र saat को बिल्यानочно पना सृश्वाद्वाल रब्टषभ का र BROWNिश्वण पर दestersική